नमस्कार, स्वागत आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शाटी और सिलसिला बाजारों का मैं आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहां पर कम्युनिटी बाजार का अपडेट लेकर। जानेंगे कि आज शुक्रवार के दिन हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कम्युनिटी बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, कैसा खुलता नजर आ रहा है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे मसालों से। तो मसालों में हम देख रहे हैं कि आज जो जीरा है, जीरे का मार्च वायदा 21,800 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। काफी शानदार बढ़त बनती नजर आ रही है जीरे में, फिर से देख रहे हैं यहाँ पे, और एक फीसदी की बढ़त जीरे में देखने को मिल रही है। जीरा जो कि 22,000 का लेवल भी दिखा चुका था, वहां से थोड़ा फिसला था। अब देख रहे हैं कि जीरा जो है 21,000 के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। जीरे में एक बार फिर से बढ़त देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि पाइपलाइन जीरे की बिल्कुल खाली है। अभी ऐसी उम्मीद है कि आगे जाके जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो बढ़ सकती है। वहीं गल्फ फूड की वजह से भी आ, जीरे की जो कीमतें हैं उनमें बढ़त देखने को मिली है। और ऐसा नहीं है कि जीरे में अभी लगातार तेजी ही देखने को मिलती रहेगी। अब जैसे ही मंडियों में नया माल आ जाएगा जीरे का, तो जीरे का जो बाजार है वो एकदम से लुढ़केगा भी, एकदम से डाउन भी जाएगा। तो निवेशकों के लिए यही सलाह रहेगी कि एक बार ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली करें, मुनाफा वसूल करें, प्रॉफिट बुक करें, और जब कीमतें नीचे आए तो फिर से बाइंग इनिशिएट करें। उन्नीस हजार के, उन्नीस हजार की रेंज में जब जीरे की कीमतें मिलती हैं तो आप खरीदारी में रह सकते हैं। जो आपको निचला स्तर मिले, सबसे निचला स्तर मिले, आप उस लेवल पर खरीदारी करिए, ऐसा जानकारों का कहना है। क्योंकि जीरा आने वाले समय में अब यानी कि जून जुलाई अगस्त तक पच्चीस हजार तक के भी लेवल दिखा सकता है, ऐसा हमारे एक्सपर्ट्स का मानना है। बात करें यहां से अगर अब धनिए की, तो धनिए में देख रहे हैं कि अप्रैल वादा 11,128 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, पौने एक फीसदी की बढ़त है। धनिए में भी देख रहे हैं तेजी देखने को मिल रही है। जीरे की तरह ही धनिए में भी तेजी का ही रुझान है। धनिए की भी जो पाइपलाइन है वो भी बिल्कुल खाली बताई जा रही है और विदेशों का माल इतना आ, कह सकते हैं वो पूरा जो डिमांड है उसको मीट नहीं कर पाएगा, उसकी पूरे वैश्विक स्तर की जो डिमांड है वो पूरी नहीं हो पाएगी विदेशों का जितना माल है, जिसकी वजह से धनिए की भी जो कीमतें हैं आने वाले दिनों में तेजी की ओर जाती नजर आ सकती हैं। और अभी शादी ब्याह का भी सीजन है, मसालों की खपत बनी रहेगी बराबर। फिर दूसरा रमज़ान है, गल्फ फूड है, और आने वाले दिनों में फिर होली भी है।
और लॉकडाउन की भी ऐसा कुछ संभावना बनती नजर नहीं आ रही है, जिसकी वजह से मसालों की जो खपत है आगे बढ़ सकती है। और अगर एक बार एक्सपोर्ट डिमांड निकलती है तो जो प्राइसेज है उनको एक बूस्टअप मिल जाएगा, जिसकी वजह से कीमतों में शानदार तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह जरूर है जिस पर खास गौर करना चाहिए कि जीरा और धनिया अगर इनमें तेजी है तो नया माल जैसे ही आने वाला होगा मंडियों के अंदर या फिर जब आएगा तो कीमतें नीचे जरूर जाएंगी। तो निवेशक जो है वायदा कारोबार के और हाजिर कारोबारी जो हैं उनको ऊपरी स्तर पर एक बार माल निकाल देना, हाजिर बाजार वालों को ऊपरी स्तर पर एक बार थोड़ा-थोड़ा माल निकाल देना चाहिए, कुछ माल निकाल देना चाहिए और कुछ माल आगे अच्छी तेजी के लिए बचा कर रखना चाहिए। उसी तरह वायदा बाजार वाले जो निवेशक हैं उनको अभी प्रॉफिट बुक करके चलना चाहिए। ऊपरी स्तर पर एक बार प्रॉफिट बुक कर लें, कीमतें जब नीचे जाएंगी तब निचले स्तर पर फिर से बाइंग इनिशिएट करें, क्योंकि धनिए भी जो धनिया है वो भी हमारे एक्सपर्ट के मुताबिक 18,000 से 18,500 का लेवल दिखा सकता है। तो धनिया और जीरा दोनों में ही तेजी देखने को मिल सकती है आने वाले समय के अंदर। और सिर्फ धनिया और जीरा ही नहीं है जो मसालों में तेजी की ओर जाता नजर आएगा, हल्दी भी छुटमुट तेजी दिखा सकती है। और हल्दी के साथ साथ जो लाल मिर्च है, लाल मिर्च काफी शानदार तेजी दिखा भी चुकी है, दिखा भी रही है और आने वाले समय में भी लाल मिर्च की जो कीमतें हैं वो शानदार तेजी दिखाएंगी। बात करें यहां से अगर आप ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो ग्वार गम का मार्च वायदा देख रहे हैं ग्यारह हजार सात सौ उनचास पर ट्रेड कर रहा है। वहीं ग्वार सीड का फरवरी वायदा बासठ सौ पैंसठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। ग्वार गम और ग्वार सीड के लिए कुछ राहत भरी खबर यह है कि पहले जो टेक्निकल तेजी बनाई जा रही थी ग्वार गम और ग्वार सीड के अंदर, अब इसको कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलता नजर आ सकता है। वो कैसे है वो भी जान लेते हैं। दरअसल आईईए का जो बयान आया है, यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है, उसका बयान आया है कि साल 2022 और साल 2023 में कच्चे तेल की जो डिमांड है वो बढ़ सकती है और जो उत्पादन है वो भी उसी हिसाब से बढ़ाना पड़ेगा ही पड़ेगा डिमांड को मीट करने के लिए, बिजनेसेस रन करने के लिए। और अमेरि-, जाहिर सी बात है कि जब अमेरिका का कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ता है तो भारत में ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों में तेजी देखने को मिलती है। और अमेरिका भी डिमांड को मीटअप करने के लिए, crude की डिमांड को मीटअप करने के लिए crude का प्रोडक्शन जरूर बढ़ाएगा, जिसकी वजह से भारत में ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों में तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन ये अभी देखने को नहीं मिलेगी, थोड़ा सा समय का वेट करना पड़ेगा ग्वार गम और ग्वार सीड में अच्छी तेजी के लिए, लेकिन तेजी जरूर देखने को मिलेगी ग्वार गम और ग्वार सीड के अंदर, और तेजी अच्छी खासी रहेगी। छियासठ सौ के ऊपर भी ग्वार सीड जो है जाता नजर आएगा और उससे ऊपर की भी कीमतें ग्वार सीड की देखने को मिल पाएंगी। लेकिन ये तेजी अभी नहीं आएगी, अभी इसके लिए वेट करना पड़ सकता है।
बात करें यहाँ से अगर आप बिनौला खल की, तो बिनौला खल का फरवरी वायदा देख रहे हैं बत्तीस सौ अट्ठावन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। बिनौला खल देख रहे हैं अभी भी एक रेंज में ही घूमता नजर आ रहा है, ना ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है ना ही ज्यादा मंदी, और बत्तीस सौ अट्ठावन के लेवल पर बिनौला खल में सवा दो फीसदी की बढ़त भी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि कॉटन का जो उत्पादन है कम रहा है इस बार, जिसकी वजह से जो बिनौला खल है उसमें हमने तेजी बनती हुई देखी थी, लेकिन चौंतीस सौ का लेवल दिखाने के बाद बिनौला खल में करेक्शन भी बनी थी, लेकिन तीन हज़ार के नीचे मार्केट नहीं जा रहा है, तो ऊपर में भी ठीक ठाक लेवल्स अभी भी दिखा रहा है, सस्टेन हो रखा है, यहाँ पे रेंज में है, लेकिन ऊपरी स्तर पर रेंज में है। लेकिन मार्च के महीने में बिनौला खल में ज़रूर तेजी देखने को मिलेगी। जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उनका भी यही मानना है कि बिनौला खल में आने वाले दिनों में शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। जो कीमतें हैं यहाँ से अब आने वाले समय में कुछ ही दिनों में तैंतीस सौ के ऊपर का लेवल दिखा देंगी और मार्च महीने में चार हज़ार तक का लेवल बिनौला खल दिखाता नजर आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में तेजी वाला ही रहने वाला है। इंडस्ट्रियल डिमांड की बात की जाए तो इंडस्ट्रियल डिमांड भी बिनौला खल की ठीक-ठाक देखने को मिलती रहेगी। कॉटन की कीमतों का सपोर्ट भी बिनौला खल को देखने को मिलता रहेगा। हालाँकि अभी जो एमसीएक्स कॉटन है, अगर फरवरी वादा की बात की जाए तो सैंतीस छह सौ दस पर है, तो कॉटन में जो हल्की सी करेक्शन आई है उसकी वजह से बिनौला खल का जो बाजार है अभी थोड़ा रेंज में बाउंड हो रखा है, लेकिन जैसे ही कॉटन का जो बाजार उठेगा उसका असर बिनौला खल की कीमतों पर भी पड़ता जरूर नजर आएगा। बात करें यहाँ से अगर आप कॉटन की, तो एमसीएक्स कॉटन का फरवरी वादा सैंतीस छह सौ दस पर ट्रेड कर रहा है और जो अगर दूसरे वायदे की बात करें मार्च वायदे की, वो अड़तीस हजार के ऊपर है, लेकिन बिल्कुल बॉर्डर पर ही अड़तीस के और लो लग चुका है सैंतीस नौ सौ सत्तर का। तो यानी कि अभी जो करेक्शन है कॉटन की कीमतों में एमसीएक्स पर वो थोड़ी और गहरा सकती है, जो कि निचले स्तर पर खरीदारी करने के लिए अच्छा मौका रहेगा। जो निवेशक पहले चूक गए थे कॉटन में निचले स्तर पर खरीदारी करने के लिए, वो निचले स्तर पर खरीदारी करने के उनको फिर से मौका मिल सकता है और वो फिर से खरीदारी करके चल सकते हैं, लेकिन निचले स्तर पर करनी है, ऊपरी स्तर पर नहीं करना है। कॉटन आने वाले दिनों में चालीस हजार का भी लेवल दिखाता नजर आ सकती है। तो ओवरऑल रुझान कॉटन में भी तेजी वाला ही रहने वाला है। बात करें यहां से अगर आप कैस्टर सीड की, तो कैस्टर सीड में हमने हाल ही में एक बार फिर से तेजी बनते हुए देखी है। कैस्टर में भी हमने कल के कारोबारी सत्र में सात हज़ार के ऊपर जो कीमतें हैं वो जाते हुए देखी थी। <coughs> कैस्टर सीड का फरवरी वादा देख रहे हैं सात हज़ार एक सौ आठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, सात हज़ार एक सौ आठ का ही हाई लगाया है, एक फीसदी की बढ़त है। हमारे जितने भी एक्सपर्ट्स थे उन्होंने Market Times TV के माध्यम से कुछ दिनों से लगातार यही बता रहे थे कि कैस्टर सीड की जो कीमतें हैं वो अब आने वाले दिनों में छियासठ सौ सड़सठ सौ का लेवल पार पहले ही कर चुकी थी, वो हर्डल क्रॉस करने के बाद अब 7100 का जो टारगेट दिया था वो आज अचीव होता हुआ नजर आ चुका है। अब यहाँ से अगर कीमतें इसके ऊपर सस्टेन होती हैं तो आने वाले समय में कैसर में और भी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। साढ़े सात हजार का भी लेवल यहाँ से देखने को मिल सकता है, लेकिन एकदम से नहीं देखने को मिलेगा। पहले 7200, 7300, फिर 7500 का लेवल देखने को मिलेगा। 7200, 7300 पर कीमतें अगर सस्टेन होती हैं उसके ऊपर तो साढ़े सात हजार का लेवल भी जरूर देखने को मिल सकता है कैस्टर सीड के अंदर। फंडामेंटली कैस्टर सीड काफी मजबूत नजर आ रहा है। ग्लो, डोमेस्टिकली भी कैस्टर सीड की जो डिमांड है वो भी धीरे-धीरे बढ़ती नजर आएगी। यही सब बात करें अगर soyabean की तो अब हाजिर में soyabean की कीमतों में धीरे-धीरे तेजी देखने को मिल सकती है। विदेशों में soyabean की कीमतों में लगातार तेजी दर्ज की जा रही है। ब्राजील और अर्जेंटीना में सूखे के चलते जो हालात बने हैं उसकी वजह से वहां पर soyabean का जो उत्पादन है कम रह सकता है और इसकी वजह से जो देश ब्राजील और अर्जेंटीना से soyabean खरीदते थे उन्होंने अब अमेरिका से soyabean खरीदना शुरू कर दिया है और इसमें पहले नंबर पर चाइना का नाम सबसे पहले आ रहा है। जो चाइना है सबसे ज़्यादा इस समय soyabean का आयात कर रहा है और अमेरिका के soyabean के जो निर्यात है उसमें तेजी देखने को मिल रही है और इसी का असर हम वायदा पर भी पड़ते हुए देख रहे हैं। यूएस soyabean वायदा 1588 डॉलर पर इस वक्त ट्रेड करता नजर आ रहा है। 1580 के ऊपर यूएस soyabean फ्यूचर जो है वो सस्टेन है, अच्छी खासी तेजी है। इसी का असर घरेलू घरेलू बाजारों पर भी देखने को मिल सकता है। हाजिर में भी जो कीमतें हैं soyabean की वो भी आने वाले समय में तेज होने वाली हैं। आपको बता दें कि soyabean जब लास्ट ट्रेड करती नजर आई थी तो 6750 पर ट्रेड करती नजर आई थी। अब इसी से अनुमान लगाया जा सकता है कि अब soyabean की जो कीमतें हैं मंडियों के अंदर, हाजिर बाजारों के अंदर अब तेज ही देखने को मिल सकती हैं। अब यहाँ से सो जो soyabean है 7000 के ऊपर का भी लेवल दिखा सकती है। 7000 छुएगी छुएगी और उसके बाद 7000 के बाद भी आगे और तेजी की ओर जाती हुई नजर आ सकती है। फंडामेंटली भी जो soyabean है उसमें अब थोड़े-थोड़े चेंजेस आने शुरू हो गए हैं। भारत में भले ही जो सोपा का जो अनुमान है उत्पादन का soyabean का वो पहले के मुकाबले ज्यादा रहा हो, लेकिन जो तिलहन फसल है भारत उसको इतना कंट्रोल नहीं कर सकता है क्योंकि भारत खाद्य तेलों के मामले में आत्मनिर्भर नहीं बना है। अगर विदे-, भारत खाद्य तेलों का जो आपूर्ति है वो विदेशों से करता है ज्यादातर, अपनी आधे से ज्यादा जो हिस-, सप्लाई की डिमांड जो मीट कर पाता है भारत वो इंपोर्ट के जरिए ही कर पाता है, जिसकी वजह से अगर विदेशों में तेजी देखने को मिलती है तो उसका असर भारत में भी देखने को जरूर मिलता है। अभी हाल फिलहाल में हमने crude के प्राइसेस भी तेज होते देखे हैं, तो जब crude के प्राइसेस तेज होते हैं तो उसका सपोर्ट पाम oil को मिलता है, पाम oil का सपोर्ट रिफाइंड को, और रिफाइंड जब सोया रिफाइंड में तेजी आती है या फिर किसी दूसरे रिफाइंड में तेजी आती है तो तिलहन पर, फसल पर भी सपोर्ट मिलता है और वही हम अब होता हुआ देख रहे हैं। तो फंडामेंटली भी सोयाबीन अब यहाँ से तेजी की ओर जाती नजर आ रही है और हाजिर बाजारों में किसानों ने भी अब, अब किसानों ने भी सोयाबीन को होल्ड कर रखा है। हाजिर बाजारों में भी सोयाबीन की जो अराइवल्स हैं, जो आवकें हैं, बिल्कुल नाम मात्र हैं, नाम के बराबर है। हमने कई मिलों को बंद भी होते हुए देखा है, जिसकी वजह से अब सोयाबीन में आगे तेजी ही देखने को मिल सकती है। जो किसान कीमतें चाह रहे थे, मुनाफा चाह रहे थे, उनको अब वो मिलता नजर आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में भी तेजी वाला ही रहने वाला है। तो ये था एक छोटा सा कमोडिटी बाजार का अपडेट कि हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कमोडिटी बाजार कैसा खुलता नजर आ रहा है, किस कमोडिटी के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है और हमारे जानकारों की क्या राय थी। फिलहाल सिलसिला बाजारों का मैं अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ही बना हुआ है Market Times TV पर।